नमस्कार दोस्तों, ultimate health and home remedies channel में आप सभी का स्वागत है। Ultimate health and home remedies आपकी सेहत का ख्याल बखूबी रखता है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को बेली फैट को रिड्यूस करने वाली कुछ एक्सरसाइजेस बताऊंगा जिससे आप लोगों का मोटापा बहुत जल्दी कम होने वाला है। ये मोटापा जो है या आप लोगों का वजन अगर आप लोगों का 100 केजी हो चुका है, 90 से ऊपर हो चुका है, तो आप लोग जो है जब भी आईने में अपने आप को देखेंगे तो ultimate health and home remedies को thank you कहेंगे, क्योंकि अब आप लोगों के बनने वाले हैं abs. और हम लोग सभी जो फोकस करेंगे सभी exercise पर, उन पर abs exercise होंगी वो, और abs पर ही हम लोग फोकस करेंगे कि जल्दी से जल्दी हम लोग कैसे abs बना सकें और ये बढ़ता हुआ मोटापा कैसे हम लोग कम कर सकें, जीन्स की जो साइज़ है वो कैसे हम लोग लूज़ कर सकें, और आप अपने आप पर भी गर्व करेंगे। तो अपनी योगा मैट को प्रिपेयर कर लीजिए और हर सुबह ये exercise आप लोगों को करनी है। इन सभी एक्सरसाइजेस का इस्तेमाल करने से आप लोगों का बेली फैट बहुत जल्दी रिड्यूस हो जाएगा और आप लोग बनेंगे स्लिम एंड ट्रिम। तो आ, सभी लड़कियां तैयार हो जाइए और सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, exercise करते हैं 40 सेकंड्स के लिए knee tuck crunches. Knee tuck crunches जो है वो एक ऐसी exercise है जिसका इस्तेमाल करना बहुत ज़्यादा आसान है। इसके लिए आप लोगों को अपने दोनों हाथों को अपनी कमर के जस्ट पीछे रखने हैं और अपने दोनों घुटनों को मोड़ते हुए अपने चेस्ट की ओर लेकर आना है। दोनों पैर जो है आपस में चिपके हुए होने चाहिए और जब आप लोग अपने दूर लेकर जाएं, अपने पैरों को दूर लेकर जाएं, तो आप लोग जो है कमर को भी पीछे की ओर जो है करें। तो इससे आप लोगों का जो बेली है वो बहुत ज़्यादा इंगेज रहता है। इंगेज रहने से आप लोगों की बेली फैट बहुत जल्दी रिड्यूस होने लगती है। तो ऐसा करने से आप लोगों को बहुत अधिक फ़ायदा मिलेगा और साथ ही आप लोगों को बेनिफिट मिलेगा अपनी कोर abs को बनाने का, अपनी कोर abs को एंगेज करने का। तो ये 40 सेकंड जो है आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा कीमती है। अब आप लोगों के पास है रेस्ट, तो 10 सेकंड का आप लोगों को रेस्ट करना है और रेस्ट के बाद हम लोग चलेंगे दूसरी exercise के ऊपर जिसका नाम है 40 सेकंड स्पाइडरमैन प्लांक। स्पाइडरमैन प्लांक को अगर आप लोग ध्यान से देखेंगे तो आप लोग क्या कर रहे हैं, एक हाई प्लांक पोजीशन के ऊपर है। उसके बाद में अपनी एक आ, आ, पैर का जो घुटना मोड़ते हुए आप लोगों को उसी पैर की ओर, उसी हाथ की कोहनी की ओर लेकर आना है। इससे आप लोग देखिएगा कि इससे आप लोगों का जो बैली है वो इंगेज रहता है और साथ ही आप लोगों की जो कोर मसल्स हैं वो स्ट्रॉन्ग बनती हैं, वहाँ पर मसल्स मास बनने लगता है, एक्स्ट्रा फैट सबक्यूटेनियस और विसरल फैट गायब होने लगता है। साथ ही आप लोगों का जो ग्लूट मसल्स है वो भी वर्क करने लगता है। तो ये workout भी आप लोग जो है 40 सेकंड्स के लिए करेंगे तो आप लोगों की बेली जो है वो बहुत जल्दी रिड्यूस हो जाएगी। साथ ही आप लोगों का जो बाहरी फैट है वो भी रिड्यूस हो जाएगा। तो स्पाइडरमैन प्लांक कीजिए 40 सेकंड्स के लिए। अब फिर से आ चुका है रेस्ट, तो 10 सेकंड का हम लोगों को लेना है रेस्ट। 10 सेकंड का रेस्ट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है मसल्स की ग्रोथ के लिए, मसल्स को आराम देने के लिए, रिकवरी के लिए। <clears throat> नेक्स्ट workout है 40 सेकंड फ्लटर किक्स। फ्लटर किक्स जो है एक ऐसी exercise है जिसमें आप लोगों की बेली, कोर मसल्स जो है, रेक्टस एब्डोमेन जिसको हम लोग बोलते हैं, वो बहुत ज़्यादा इंगेज रहती है। इसमें आप लोगों को करना इतना ही है, अपनी गर्दन को एक डिग्री पर उठाना है, योगा मैट पर सीधा लेट जाना है, गर्दन को थोड़ा सा डिग्री पर उठाना है, दोनों पैरों को डिग्री पर उठाना है और दोनों पैरों को अप एंड डाउन करना है, ठीक है। तो ऐसा भी आप लोग कर सकते हैं कि गर्दन आप लोगों की सरफेस पर रहेगी, लेकिन आप दोनों के हाथ जो है वो हिप्स के नीचे रहेंगे। ऐसा करने से आप लोगों को क्या होगा कि बैली जो है वो इससे इंगेज रहती है और आप लोगों के पैरों की भी जो exercise है वो कंप्लीट हो जाती है। तो ये workout भी आप लोग कर सकते हैं अपनी बैले को एंगेज करने के लिए, रेक्टस एब्डोमेन को एंगेज करने के लिए, ताकि बेली फैट और abs जो है आप लोगों के मजबूत हों और आप लोगों के जो बाहर की जो जितनी भी चर्बी है वो गायब हो चुके। तो अब आप लोगों के पास है रेस्ट, 10 सेकंड का रेस्ट कंप्लीट होने वाला है। नेक्स्ट exercise चलते हैं 40 सेकंड्स के लिए रिवर्स लेग क्रंच की ओर। और रिवर्स लेग क्रंच आप लोगों को पता है कि बेहतरीन एक ऐसी exercise है जो आप लोगों के बेली फैट को यानी कि लोअर बेली को बहुत जल्दी रिड्यूस कर देती है। इसको करना भी बहुत ज़्यादा आसान है। दोनों हाथ योगा मैट पर रखिए, यानी कि अपने हिप्स के पास रखिए, दोनों को दोनों घुटने जो है आपस में मोड़ कर रखिए और मुड़े हुए घुटनों को आप लोगों को अपने चेस्ट की ओर लेकर आना है। इस exercise में अगर आप लोग देखेंगे तो आप लोगों के हिप्स जो है वो थोड़े सरफेस से जो है वो थोड़े ऊपर की ओर उठ जाएंगे। तो ऐसा करने से आप लोगों की जो लोअर बेली है, जिसे हम लोग हैंगिंग बेली है, वो रिड्यूस होने लगती है। तो ये exercise बहुत अच्छी exercise है जिससे आप लोगों का पेल्विक फ्लोर जो है उस पर भी ब्लड फ्लो अच्छा होता है, डाइजेशन आप लोगों का अच्छा होता है, तो लोअर बेली बहुत जल्दी रिड्यूस हो जाती है। अब आप लोगों के पास फिर से है 10 सेकंड का रेस्ट और 10 सेकंड के रेस्ट के बाद हम लोग चलेंगे नेक्स्ट exercise की ओर। और ये नेक्स्ट exercise है 40 सेकंड्स के लिए बाइस्किल क्रंच आप लोगों को करना है। बाइस्किल क्रंच भी बहुत अच्छी exercise है जिससे आप लोगों की जो रेक्टस एब्डोमेन है वो तो इंगेज रहती रहती है, साथ ही आप लोगों की abs मसल्स जो है वो बाहर निकलती है। लीनिया अल्बा जो है मसल्स जो है वहाँ पर जो लाइनिंग है वो जो है बाहर निकल कर आती है। तो आप लोगों के abs जो हैं वो आप लोगों के साफ साफ बाहर की ओर दिखाई देते हैं। ये तभी होगा जब आप लोग जो है अपनी कोर मसल्स को एंगेज रखेंगे और ऐसा करने से आप लोगों की कोर मसल्स जो है वो इंगेज रहती है। ऐसा करने से आप लोगों की जो ग्लूट मसल्स है वो भी वर्क करती है, साथ ही हेमस्ट्रिंग मसल्स भी वर्क करती है और इवन आप लोगों की जो सेंटर ऑफ बेली है वो भी आप लोगों की इससे इंगेज रहती है। तो इससे आप लोगों का बेली फैट बहुत जल्दी रिड्यूस होता है। तो ये exercise भी आप लोगों को करनी है अपने रूटीन में ऐड। तो आ, फिर से रेस्ट आ चुका है 10 सेकंड का और जैसा मैंने कहा आप लोगों को कि मसल्स को रिकवरी देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, रिकवरी के लिए रेस्ट देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। 10 सेकंड का रेस्ट पूरा हो चुका है। 40 सेकंड्स के लिए लेग सर्किल करते हैं। अब लेग सर्किल का मतलब है अपने पैरों से एक पूरा का पूरा गोला आप लोगों को बनाना है। <clears throat> अब आप लोगों को क्या करें, अपने हिप्स के नीचे जो है दोनों हाथ रख लीजिए। अब अपने पैरों को दोनों को चिपका लीजिए और उन दोनों पैरों से आप लोगों को एक जो है पूरा का पूरा सर्किल जो है वो बनाना है। पूरा सर्किल जब आप लोग बनाएंगे तो आप लोग देखिएगा कि लोअर बेली के ऊपर जो है वो एक बहुत ज़्यादा प्रेशर जो आप लोग महसूस करेंगे। जब आप लोग प्रेशर महसूस करेंगे तो आप लोगों के लोअर बेली जो है वाइब्रेशन करना लग जाएगी। वाइब्रेशन जब करने लग जाती है तो इसका मतलब है कि आप लोगों की लोअर बेली जो है वाइब्रेट कर रही है और वाइब्रेट से इंगेज हो रही है। इंगेज होने से आप लोगों का लोअर बेली फैट बहुत जल्दी रिड्यूस हो जाता है। जब क्लॉकवाइज कर ले तो एंटी क्लॉकवाइज भी इस exercise को रिपीट करें। अब रेस्ट आ चुका है, 10 सेकंड का रेस्ट कंप्लीट कर लीजिए और 10 सेकंड का रेस्ट कंप्लीट करने के बाद नेक्स्ट workout पर आप लोग चलिए। उसके बाद में है प्लांक हिप टिप exercise, जो कि बहुत अच्छी exercise है आप लोगों की कमर की साइज को कम करने के लिए। इस exercise को भी 40 सेकंड्स के लिए आप लोगों को करना है। हाई प्लांक पोजीशन में आइए और उसके बाद में अपने हिप्स को लेफ्ट एंड राइट मूव कीजिए, या आप लोग नॉर्मल जो प्लांक पोजीशन है उस पर भी आप लोग रह सकते हैं। तो अच्छा है ये है कि नॉर्मल प्लांक पोजीशन में रहिए, स्पाइन सीधी रखिए, दोनों पैर के तलुओं पर आप लोग रहिए और अपने हिप्स को लेफ्ट एंड राइट जो है वो टर्न कीजिए। इससे आप लोगों का जो साइड फैट है वो बहुत जल्दी रिड्यूस होता है और साइड फैट के साथ साथ आप लोगों के जो ग्लूट्स हैं वो भी ज़्यादा मजबूत होते हैं। हिमस्ट्रिंग मसल्स बहुत अच्छी होती है, एक्सटर्नल ऑब्लिक्स मसल्स जो हैं वो बाहर निकल कर जो है आप लोगों को दिखाई देने लगती है कि यस आप लोगों ने कहीं फैट जो है वो रिड्यूस किया है, जो आप लोगों ने टायर्स जो है आप लोगों के वो रिड्यूस किए हैं। अब फिर से आ चुका है 10 सेकंड का रेस्ट और 10 सेकंड के रेस्ट के बाद हम लोग चलेंगे नेक्स्ट workout के ऊपर, लेकिन 10 सेकंड का रेस्ट कंप्लीट कीजिए। 40 सेकंड्स के लिए हम लोग करते हैं plank with hip dip. Plank with hip dip जो exercise है एक्चुअली में आ, ये प्लांक विद हिप डिप नहीं है, सॉरी नेम के लिए। आ, ये exercise जो है इसमें आप लोगों को करना है table top crunches. Table top crunches में आप लोगों को क्या करना है, एक टेबल नुमा जो आकृति है आप लोगों को अपने दोनों पैरों से बनानी है और उसके बाद में आप लोगों को करना है क्रंच, यानी कि अब आप लोगों को करना है डबल टैप क्रंचेस, यानी कि ऊपर की ओर उठना है और दो बार कोशिश करनी है कि अपने पैरों को आप लोग छू सकें। तो इससे आप लोगों को क्रंच करना है। टेबल टॉप क्रंचेस इस exercise को बोलेंगे हम लोग, और ये भी आप लोगों को 40 सेकंड्स के लिए करनी है, जो कि बहुत जल्दी आप लोगों को रिड्यूस कर देगी आप लोगों का बेली फैट। आ, फिर से 10 सेकंड का रेस्ट आ चुका है। 10 सेकंड के रेस्ट के बाद हम लोग चलेंगे नेक्स्ट workout की ओर। मसल्स को रिकवरी दे लीजिए, आराम दे लीजिए, आराम देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आ, अब बात करते हैं 40 सेकंड्स के लिए हम लोग रशियन ट्विस्ट की। रशियन ट्विस्ट जो है साइड का फैट रिड्यूस करने की बहुत अच्छी exercise है। इसके लिए आप लोगों के दोनों पैर हवा में रहने चाहिए, दोनों पैर आपस में चिपके हुए रहने चाहिए। आप लोग जो हैं हिप्स के बेस पर ही जो है सरफेस पर रहेंगे। दोनों हाथों को आपस में बाइंड करके रखिए, सिर्फ लेफ्ट एंड राइट जो है वो आप लोगों को मूव करना है, इतना सा आप लोगों को करना है। जो लोग वेट अपने हाथों में रख सकें वो अपने हाथों में कैटल बेल रख लीजिए, या आप लोग जो हैं कोई भी अदर वेट जो है रख रख सकते हैं, जैसे कि पानी की बोतल रख आप लोग रख लेते हैं, तो वो भी आप लोगों के लिए बेनिफिशियल है। लेकिन वो तभी रखें जब आप लोगों से वो उठती हो, अदरवाइज आप लोग अपने दोनों हाथों को मूव करेंगे तो भी आप लोगों की जो साइड बेली है वो बहुत जल्दी रिड्यूस हो सकती है। तो अपने हाथों में आप लोग फुटबॉल भी रख सकते हैं छोटा सा। अब फिर से आ चुका है 10 सेकंड का रेस्ट, तो 10 सेकंड का रेस्ट भी लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जैसा कि मैंने कहा कि Workout के साथ साथ मसल्स की रिकवरी ज़्यादा ज़रूरी है। 40 सेकंड्स के लिए करते हैं cross body climber. Cross body climber यानी कि माउंटेन क्लाइंबर के साथ साथ क्रॉस बॉडी क्लाइंबर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इस exercise को करने के लिए हाई प्लांक पोजीशन में आइए, दोनों पैरों के तलवों पर आप लोगों को रहना है। अब आप लोगों को घुटना मोड़ते हुए जो है क्रॉस नी क्रॉस जो कोहनी है उसकी साइड आप लोगों को जाना है। तो ये अच्छा exercise है और इसमें आप लोगों का कार्डियो workout कंप्लीट हो जाता है। कार्डियो के साथ साथ आप लोगों के जो लोअर बेली पर जो ब्लड फ्लो है वो भी बहुत तेज गति से बढ़ने लगता है। तो ये exercise अगर आप लोग 40 सेकंड्स के लिए करेंगे तो बहुत अच्छे रिजल्ट्स आप लोगों को लोअर बेली को कम करने में मिल सकते हैं, यानी कि हैंगिंग बेली को रिड्यूस करने में आप लोगों को मिल सकते हैं। ये बहुत अच्छा workout है, इसे आप लोगों को 40 सेकंड्स तक ज़रूर करना चाहिए अच्छे रिजल्ट्स को पाने के लिए। अब फिर से आ चुका है 10 सेकंड का रेस्ट, तो 10 सेकंड के रेस्ट के लिए आप लोगों को पानी पी लीजिए क्योंकि बहुत ज़्यादा थक गए होंगे और नॉर्मल पोजीशन में भी आप लोगों को करना है सभी वर्कआउट्स। 40 सेकंड्स हाई नहीं करते हैं आप लोग, फिर से कार्डियो की ओर चलते हैं और कार्डियो करना आप लोगों के लिए जिम्मेदारी है, ये कह सकते हैं आप लोग। हाई नी का मतलब है कि एक जगह ही आप लोगों को अपने पैरों को अप पोजीशन पर घुटना मोड़ते हुए जो अपनी चेस्ट की ओर लेकर आना है। इसमें आप लोगों का <clears throat> ग्लूट workout हो जाता है, पैरों की काफ्स मसल्स का workout हो जाता है, आप लोगों की हेमस्ट्रिंग यानी कि थाई workout भी कंप्लीट हो जाता है, आप लोगों का कार्डियो workout भी कंप्लीट हो जाता है, टोटल बॉडी वेट लॉस हो जाता है आप लोगों का, बहुत सारी कैलोरीज भी आप लोग बर्न कर लेते हैं। कैलोरी बर्न करने का मतलब है total body fat loss, weight weight loss और वेट को कम करना आप लोगों की जिम्मेदारी है। तो आज इसी बार आप लोग जो है कसम खाइए कि ये सभी वर्कआउट्स आप लोग करेंगे। अच्छा लगा हो वीडियो तो सब्सक्राइब करना चैनल को ना भूलिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।